नमस्कार आप सुन रहे हैं दब बॉलीवुट रेडियो और मैं हूँ आपके साथ अनूपाकाश वर्मा दोस्तों ये किस्सा राजकपूर और नहरुगांधी परिवार का है आखिर राजकपूर के बेटी को इंदरा गांधी अपनी बहु क्यों बनाना चाहती थी वैसे तो हम ये जानते हैं कि बॉलीवुट और राजनीती का नाता काफी पुराना है नेरु परिवार के सदस्यों की दोस्ती बॉलीवुट की कई बड़ी हस्तियों से है इंदरा गांधी इस रिष्टे को शादी के बंधन में बंधना चाहती थी मगर ऐसा क्या हुआ कि उनकी ये खुआईश अधोरी रह गई आज के इस पॉड़कास्ट में हम आपको इंदरा गांधी और राज कपूर के इसी किस्से सरूबरो कराएंगे बॉलिवुड का कपूर खांदान और नहरु परिवार ये दोनों एक दूसरे के बहुत परीब रहे हैं शायद इसी वज़े से पूरु प्रधानमंद्री इंदरा गांधी कपूर परिवार से रिष्टा जोड़ना चाहती थी इंदरा गांधी चाहती थी कि उनके बेटे राजीव गांधी की शादी राज कपूर की बेटी के साथ हो जाए एक रिपोर्ट की माने तो पत्रकार रशित किद्वई की किताब नेता अभिनेता बॉलिवूड इश्टार पावर इंडियन पॉलिटिक्स में ये बताया गया है कि देश के पहले प्रधानमंत्री और गुजरे जमाने के बॉलिवूड अभिनेता पृत्वी राज कपूर के बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी इंडरा गांधी भी कपूर परिवार का बहुत सम्मान करती थी और इस किताब के मताबिक इंडरा गांधी ये चाहती थी कि उनके बड़े बेटे राजीव गांधी की शादी राज कपूर की बड़ी बेटी रितू के साथ हो जाए इस किताब में रशीद ने लिखा है कि ऐसा नहीं है कि इंद्रा गांधी बॉलिवूट से जुड़ी बहूलाना चाहती थी यह उन्हें इस्टार जैसी किसी चीज से लगाओ था बलकि उनके दिल में कपूर फैमली के प्रती काफी आधर और सम्मन था हाला कि इंद्रा गांधी की यह चाहत पूरी नहीं हो पाई किताब के मताबिक अपनी पढ़ाई के सिलसले में जब राजीव गांधी बिटेन के कैम्बरिज यूनिवर्सिटी गए तो वहां उनकी मुलाकात सोनिया माइनो सोनिया गांधी लड़की से हुई मुलाकातों का दौर चला और दोनों में इश्क हो गया और इसके बाद फिर दोनों ने हिंदुस्तान आकर शादी कर ली आपको बता दें कि इस किताब में राश्ट के दौई ने ये भी खुलासा करते हुए कहा है कि राज कपूर की पोती करीना कपूर ने साल 2002 में रहुल गांधी को अपनी पसंद बताया था सिमिक रिवाल के चैट शो में जब करीना से पूछा गया कि वो ऐसे शक्स का नाम बताएं जिन्हें वो डेट करना चाहेंगी तो इस सवाल पर करीना ने कहा था कि मुझे नहीं पता कि ये कहना चाहिए या नहीं लेकिन वो नाम रहुल गांधी है लेकिन साल 2009 में करीना अपने इस बयान से पलट गए इस बारे में पूछने पर उन्होंने कहा था कि ये काफी पुरानी बात है और मैंने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि हम दोनों के सरनेम पॉपुलर है मैं उन्हें पीम देखना चाहती हूँ लेकिन टेटेंग करना चाहती सुनते रही दबॉलिवूट रेडियो सुनता है सारा इंडिया